हेलो, हाँ भाई, क्या हो गया? छः महीने में लाल हो रखा है? अरे तो मेरा भी तो लाल हो रखा है। अरे भाई ठंड रख, ठंड रख, इतनी जल्दी कुछ नहीं होता, पेशेंस रख। शेयर मार्केट में निवेश करने के साथ आपको पेशेंस भी रखना होता है भाई। अभी बताता हूँ, अच्छा एक वीडियो अपलोड कर रहा हूँ तो देख, उसको देख के तेरी सारी दिमाग की नसें खुल जाएंगी। जो दिमाग में ब्लॉकेज है ना, तो ये लग रहा है ना कि छः महीने में तेरा पोर्टफोलियो लाल है, भाई सारे के लाल हैं और कैसे हरा करना ये भी बता रहा हूँ। चल फोन रख तू, जल्दी देर मत कर यहाँ पे। तो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। देखिए ऐसे ऐसे लोगों का फ़ोन आता है। अब जब ऐसे लोगों का फ़ोन आता है ना, इसीलिए मैं वीडियो लेकर आता हूँ इस तरह की। तो आज की वीडियो इसीलिए, यदि आप साल छः महीने में निवेश करके Stock Market में परेशान हो चुके हो और आपका पोर्टफोलियो भी आपको लगता है कि लाल है, बाकी लोगों का तो हरा होगा, बाकी लोगों ने तो बहुत सारे परसेंटेज में रिटर्न बना लिए होंगे, लेकिन आप तो यहाँ पर निगेटिव में आपके जो शेयर्स हैं अभी तक। तो यदि आप भी निराश हो चुके हो तो इस वीडियो को देखिए, आपको बहुत ज़्यादा मतलब बेसिक जो नॉलेज होती है ना Investment से संबंधित, आप इक्विटी मार्केट में जब निवेश करने आते हो, खासकर जब हम लोग डायरेक्ट स्टॉक खरीदते हैं, म्यूचुअल फंड में नहीं है, म्यूचुअल फंड में तो पेशेंस रख लेते हैं, डायरेक्ट हमें पता ही नहीं, उसको देखते भी नहीं है रोज रोज। वो एक अलग लेवल का Investment है कि बिगिनर्स हैं, हमें पता नहीं है इक्विटी Stock Market की डायरेक्ट निवेश कैसे करें, और यहाँ पर पेशेंस का ही खेल है। भाई साहब छः महीने में एक साल में परेशान हो गए। तो यदि मैं आपके साथ फैक्ट के साथ डेटा साझा करूं तो ये इसीलिए मैंने डेटा निकाला है। देखिए यहाँ पर सेंसेक्स, बीएसई मिड कैप और बीएसई स्मॉल कैप का यदि आप इंडेक्स देखोगे तो पिछले डेढ़ साल यानी कि 18 महीनों के अंदर निगेटिव रिटर्न दिए इसने। जब इंडेक्स भी निगेटिव रिटर्न दे रहा है तो भाई साहब आपको इतनी ज़्यादा क्यों जल्दी हो रही है? क्या लगता है आपको मार्केट बंद हो गया, बर्बाद हो गया, खत्म हो जाएगा इसके बाद? नहीं, कुछ नहीं होने वाला है। इस तरह से यदि इंडेक्सेस बहुत ज़्यादा गिर जाते हैं ना, उस समय तो अपॉर्चुनिटी होती है। अभी भी मार्केट में बहुत सारी कंपनीज के अंदर अपॉर्चुनिटी है जहां पर कि आप बाइंग कर सकते हो। मैं कई बार आपके साथ कम्युनिटी पोस्ट पर साझा करता हूं कि delivery percentage, high delivery of percentage, तो कुछ स्टॉक्स ऐसे रहते हैं जिनके अंदर डेली बेसिस पर मोर देन 70% की डिलीवरी रहती है। अब इसका क्या मतलब हुआ, 100 शेयर्स की ट्रेडिंग हुई तो उसमें से 70 जो है खरीद कर लोगों ने अपने पास एज ए डिलीवरी रख ली है, लॉन्ग टर्म के लिए रख लिए कि इसको साल छः महीने, दो चार साल, दस बीस साल रख, मैं अपने पोर्टफोलियो में ऐड करूंगा और मुझे लंबे समय में अच्छे रिटर्न बनाकर देगा। इसका मतलब होता है डिलीवरी परसेंटेज। डिलीवरी जो शेयर्स की होती है वो इसी कारण से आपको दिखाई देती है। ठीक है, अब देखते हैं सेंसेक्स की यदि बात करें, 18 अक्टूबर 2021 को सेंसेक्स का लेवल था, भाव था इकसठ हजार सात सौ पैंसठ रुपया। आज की डेट में यदि 9 तारीख तक का डेटा मैंने निकाला है, 9 मार्च 2023, 60,224, यानी कि कितना हुआ, माइनस का लगभग लगभग ढाई परसेंट के। पिछले 18 महीने यानी कि डेढ़ साल में सेंसेक्स भाई साहब निगेटिव पर बैठे हैं, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं। आगे देखिए बीएसई मिड कैप छब्बीस हज़ार नौ सौ बावन पर था, 18 अक्टूबर 2021 को और 9 मार्च 2023 को यहाँ पर देखिए चौबीस हज़ार सात सौ तिहत्तर है, यानी कि लगभग 8 परसेंट से निगेटिव है। इसी प्रकार से बीएसई स्मॉल कैप इंडेक्सेस की यदि बात करते हैं, 18 अक्टूबर 2021 को था इसका लेवल 30,100 का और 9 मार्च 2023 को अट्ठाईस हज़ार छियानवे के लेवल पर है, जो कि लगभग साढ़े छः परसेंट से निगेटिव है पिछले 18 महीनों में। यहाँ से यदि बात करें डेढ़ साल में, तो ये डेटा शेयर करने की जरूरत क्या पड़ गई मुझे? क्या मेरे Investment में कोई दिक्कत आ गई थी, या मुझे लगता है कि हाँ ठीक है इसको दिखाकर आपको कुछ जताना चाहूँ? नहीं, इसको दिखाने का मतलब केवल और केवल इतना ही है कि जो भाई बंधु लोग बहुत जल्दी पेशेंस हो जाते हैं ना, जैसे अभी इस भाई का फ़ोन आया था तो इनको लगा कि छः महीने एक साल हो गए तो मेरा पोर्टफोलियो में तो रिटर्न कुछ आ ही नहीं रहे। तो आपके छः महीने के पोर्टफोलियो में रिटर्न कहाँ से आ जाएंगे जब डेढ़ साल में आपके मालिक ही जो है निगेटिव पर बैठे हैं। तो ये यहाँ पर पेशेंस रखने की जरूरत है आपको। जब मैं बात करता हूँ या आप म्यूचुअल फंड में Investment करते हैं, वहाँ भी यदि आपको स्मॉल कैप के साथ जाना है then your objective, your time horizon should be more than ten years. Mid cap के साथ जाना है पाँच छः साल, पाँच सात साल चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। इंडेक्स फंड के साथ जाना है साल दो साल भी चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं कई बार तो ठीक है। लेकिन यदि टाइम होराइजन वहाँ पर स्थिति ठीक नहीं है तो आपको जब मैच्योरिटी होगी रिडीम करते समय वहाँ पर देखना पड़ेगा कि मार्केट के हालात कैसे हैं। तो इसी प्रकार से यदि आप इंडिविजुअल स्टॉक सेलेक्ट करोगे तो वहाँ पर नंबर ऑफ स्टॉक्स कम हो जाते हैं, चॉइसेस कम हो जाती है, तो आपके पास जब बैलेंस करने के लिए रिटर्न्स को समय कम रहता है, ऑप्शंस कम रहते हैं, इसीलिए आपको लॉन्ग टर्म के लिए कई बार होल्ड करना पड़ सकता है। कोई ज़रूरी नहीं है कि अच्छी अच्छी कंपनीज भी एक लिमिटेड टाइम में आपको अच्छा रिटर्न बना कर दें। ज़रूरी है कि आप उसको पेशेंटली होल्ड करें। यदि आपने पैसा लगा दिया तो सोच समझ कर निवेश करें। जो पैसा आपके लिए स्पेयर पड़ा हुआ है, यानी कि उस पैसे की आपको ज़रूरत नहीं है अगले पाँच सात साल या आठ दस साल, तभी उस पैसे को निवेश करें। ऐसा ना हो कि आपको इमरजेंसी फंड में अपने शेयर से अपना म्यूचुअल फंड इमरजेंसी में आपको गिरे हुए भाव पर रिडीम करके या फिर स्टॉक बेचकर उस पैसे को विड्रॉल करना पड़े, आपको नुकसान में अपना जो Investment जो है बीच में रोकना पड़े। इसीलिए मैं बोलता हूँ हमेशा एक अच्छे से प्लान करें, अपना इमरजेंसी फंड अच्छे से प्लान करें, अपने मंथली एक्सपेंसेस कितने एक्सपेंडिचर होने वाले हैं आपके हाउस होल्ड एक्सपेंसेस, भी आपके डिजायर्ड और वांट्स हैं। वांट्स तो पहले करनी पड़ेंगी, डिजायर्ड तो बाद में आप रख सकते हो उनको सेकंड लेवल के लिए। तो जो भी आपके बच्चों के ऊपर यानी कि स्कूल फीस जा रही है, घर के जो एक्सपेंसेस होने, उनको पूरा घर का महीने का एक्सपेंस करने के बाद कितना बच रहा है, उसमें से कितना आपको एक्सपेंस करना है, कितना आपके पास इमरजेंसी फंड है, कितना आपके पास लाइफ इंश्योरेंस है, कितना आपके पास हेल्थ इंश्योरेंस है, सारी चीज़ों को बाइफर्केट करने के बाद जो आप सेफली Investment कर पाओ, सिक्योरली Investment कर पाओ और उसको आप विड्रॉ नहीं करोगे for next five to ten years, तभी आप Investment करें। नहीं तो आपको यदि आगे साल छः महीने में पैसे की ज़रूरत पड़ गई तो आप हो सकता है कि आप गिरे हुए भाव पर अपने शेयर्स को बेचकर पैसा निकाल लो। तो ये छोटा सा वीडियो इसीलिए मैंने लेकर आया क्योंकि बहुत से लोग बहुत जल्दी परेशान हो जाते हैं कि हाँ ठीक है, इसमें तो पैसा बनने वाला नहीं है, अपने स्टॉक बेचकर पैसे निकालकर एफडी में जमा कर देता हूँ या कोई पॉलिसी खरीद लेता हूँ। तो यदि आप भी ऐसा सोचते हो तो आप गलत हो सकते हो, कई बार आपका डिसीजन गलत साबित हो सकता है। और मेरी वीडियो से आपको कुछ यदि सीखने को मिलता है तो लाइक और शेयर अवश्य कीजिए, जिससे कि बाकी लोग भी परेशान ना हो और निवेश को सही दिशा में लगाएं।
और सही Investment पर सही रिटर्न भी पाएं। Thank you so much for watching Investment Ka Funda. Please keep watching. जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।